Welcome to Chemistry Academy students. आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे NCERT Solution चैप्टर। आज की क्लास में जो हम पढ़ेंगे वो चैप्टर है जी Haloalkane and Haloarene, class 12 का जो चैप्टर है, और इसके आज हम लोग एग्जाम्पल नंबर 10.1 करेंगे। इसी तरह हम लोग 10.2, 3, 4 एंड सो ऑन करते जाएंगे सीरीज वाइज वीडियो में, ठीक है। इसमें पहला क्वेश्चन जो आपको दिया गया, क्वेश्चन ये दिया गया है कि आपके पास एक मॉलिक्यूल है जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला है C five H eleven B R, C five H eleven B R molecule दिया गया है, यानी कि पेंटाइल ब्रोमाइड दिया गया और कहा गया कि इसके पॉसिबल आइसोमर्स लिखें और उन आइसोमर्स के I U P A C name लिखने, और उसके अलावा ये भी बताना है कि ये जो आइसोमर्स है ये क्या, ये प्राइमरी है अल्काइल हैलाइड है, सेकेंडरी है या ये टर्शी अल्काइल हैलाइड है। क्वेश्चन की समझ आ गई सारे बच्चों को? तो अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो पहला हमारे पास आइसोमर बनेगा पेंटाइल क्लोराइड का, सॉरी पेंटाइल ब्रोमाइड का, वो हमारे पास क्या होगा कि आपने सबसे पहले 5 कार्बन लिख लेना इस तरह एक चेन में, और पोजीशन नंबर 1 कार्बन जो होगा, यानी कि ये 1 कार्बन है, ये 2, ये 3, 4 और 5 कार्बन। 1 कार्बन के ऊपर एक ब्रोमीन अटैच कर दें तो सबसे पहला आइसोमर्स बनेगा 1 ब्रोमो पेंटेन। अब देखिए हेलोजन वाली कार्बन जो है, यानी कि हेलोजन किस कार्बन के साथ है, इस कार्बन के साथ अटैच है। इस कार्बन को आगे डायरेक्ट देखना होता है कितने कार्बन के साथ अटैच है। आप देख सकते हैं कि ये वाली कार्बन आगे डायरेक्ट सिंगल बॉन्ड के लिए इस कार्बन के साथ अटैच है, तो अगर एक के साथ अटैच हो तो उसको हम बोलते हैं प्राइमरी अल्काइल हैलाइड। तो इस तरह इसका पहला आइसोमर्स बनेगा 1 ब्रोमो पेंटेन। उसके बाद आपने क्या करना है, इसी बी आर को हटा के पोजीशन नंबर 2 पे लगा दे तो दूसरा आइसोमर्स बन जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि ये 1 पोजीशन, ये 2, ये 3, ये 4 और ये 5। अब उसी बी आर को उठा के हम लोगों ने पोजीशन नंबर 2 पे अटैच कर दिया। जब हम इसको पोजीशन नंबर 2 पे अटैच कर देंगे तो पहला आइसोमर था हमारे पास 1 ब्रोमोपेंटेन, तो अब ये क्या बन जाएगा, 2 ब्रोमोपेंटेन बन जाएगा। अब हेलोजन वाली कार्बन कौन सी, ये हेलोजन वाली कार्बन है। ये कार्बन इस साइड पे भी एक कार्बन के साथ अटैच है और इस साइड पे भी एक कार्बन के साथ अटैच है। अगर हेलोजन वाली कार्बन दो कार्बन के साथ अटैच हो तो उसको बोलते हैं सेकेंडरी अल्काइल हैलाइड। तो इसका नाम क्या बन जाएगा, 1 2, यानी कि 2 ब्रोमोपेंटेन। ये दूसरा आइसोमर्स बन गया। अब तीसरा पॉसिबल आइसोमर्स इस तरह नहीं बन सकता कि हम बी आर को उठा के इस पोजीशन पे लगा दें, क्योंकि इसलिए ऐसे देखा जाए तो जो 1 2 3 4 5 बनते हैं, यानी कि 3 पोजीशन पॉसिबल है। लेकिन जब वो इस पोजीशन पे आ जाएगा तो हमारे पास क्या होगा, इस साइड से नंबरिंग स्टार्ट हो जाएगी इसकी, यानी कि 1 2 और 3। अब हमने क्या करना है कि इसी बी आर को हटा के 3 पोजीशन पे भी अटैच कर देंगे। सिंपल होगा कि 3 आइसोमर्स कैसे बन गए, पहला बी आर 1 पोजीशन पे अटैच किया, फिर उसके बाद दूसरे आइसोमर्स में हमने इसको 2 पे अटैच कर दिया और तीसरे आइसोमर्स में हमने इसको 3 पोजीशन पे अटैच कर दिया। देखिए 1 2 3 4 और 5, 3 पे अटैच किया है तो इसका नाम क्या बन गया, 3 ब्रोमोपेंटेन। अब ये भी सेकेंडरी अल्काइल हैलाइड है क्योंकि हेलोजन वाली ये जो कार्बन है ना, ये इस साइड पे एक कार्बन के साथ अटैच है और इस साइड पे भी एक कार्बन के साथ अटैच है, तो ये हमारे पास क्या है, सेकेंडरी अल्काइल हैलाइड। ये जो ब्रैकेट में लिखा है ये प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्शियरी को शो करेगा। तो 3 आइसोमर्स बन गए, 1 ब्रोमोपेंटेन, 2 ब्रोमोपेंटेन, 3 ब्रोमोपेंटेन। अब चौथी पॉसिबिलिटी क्या है, अब आपने क्या करना है, ये जो कार्बन की चेन है इसको आपने चेंज करना है। पहले चेन के अंदर आ रहे थे 5 कार्बन, अब चेन के अंदर आपने कर देने 4 कार्बन।
ठीक हो गया। अब जो पांचवा कार्बन है उसको एज अ मिथाइल यानी कि सब्स्टिट्यूएंट अटैच कर देना है इस पोजीशन पे। अब देखिए, अब उसी लिहाज से नंबरिंग स्टार्ट होगी जी वन टू थ्री और फोर। अब देखिए थ्री पोजीशन के ऊपर क्या अटैच है, मिथाइल, और वन पे क्या है, ब्रोमो। तो इसका नाम क्या बन गया, one bromo three methyl, one bromo three methyl. Total carbon कितने इसके अंदर, चार कार्बन है। तो लास्ट पे क्या लिखेंगे हम लोग, ब्यूटेन लिख देंगे। ये भी हमारे पास प्राइमरी अल्काइल हैलाइड है। बात की समझ आ गई। अब इसी से एक और आइसोमर्स बनेगा। कैसे आइसोमर्स बनेगा कि आप क्या करें, इस बी आर को हटा के वन पोजीशन से इस टू पे ले आए। अब आप देख सकते हैं कि बी आर को हटा के वन से टू पे लगा दिया, तो पहले था ये one bromo three methyl butane, अब जस्ट इस वन की जगह पे क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो ये हमारे पास आइसोमर्स क्या बनेगा, टू ब्रोमो टू ब्रोमो, ठीक है, आगे फिर से वही नाम थ्री मिथाइल ब्यूटेन। इस तरह ये एक पॉसिबल आइसोमर्स बन गया। अब अब हम नेक्स्ट क्या करते हैं, नेक्स्ट आप दो देखें कि अब हम लोगों ने फिर कार्ब उसकी ब्रोमीन की पोजीशन चेंज की है। पहले हम लोगों ने वन पोजीशन पे लगाया, फिर हम लोगों ने उसको टू पोजीशन पे लगाया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको थ्री पोजीशन पे करेंगे। लेकिन अगर हम थ्री पोजीशन पे फर्ज करते हैं, इसलिए ऐसे करते हैं वन टू थ्री करते हैं, तो ये नंबरिंग क्रॉस हो जाएगी, क्योंकि इस साइड से अगर नंबरिंग करेंगे ना तो बी are to position पे आ रहा है, तो हम लोगों ने नंबरिंग उस साइड से करनी होती है जिस साइड से हेलोजन पास हो। तो जब हम ब्रोमीन को थ्री पोजीशन पे लगाएंगे तो वो इस साइड से नंबरिंग स्टार्ट नहीं होगी, बल्कि इस साइड से नंबरिंग स्टार्ट होगी फिर। तो अब इसका नाम क्या बन गया, जब ब्रोमीन को थ्री पोजीशन पे अटैच किया, अब इसका नाम बन गया ये वन, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर, यानी कि टू पे मिथाइल ग्रुप है और टू के ऊपर ही ब्रोमीन अटैच होगी। तो अब इसका नाम बन गया टू ब्रोमो, फिर से टू मिथाइल, आगे वही butane, two bromo two methyl. पहले पिछले आइसोमर्स में क्या था कि ये ब्रोमीन जो था इस पोजीशन पे था, बात की समझ आ रही है। तो अब हम लोगों ने क्या किया, अब इसको पोजीशन इस पे अटैच कर दिया, तो ये बन गया इस साइड से अब नंबरिंग स्टार्ट होगी इसकी। टू पोजीशन पे ब्रोमो है, टू पोजीशन पे मिथाइल है, तो two bromo two methyl butane. उसके बाद नेक्स्ट आइसोमर्स क्या बनेगा हमारे पास कि अब आप लोग क्या करें, इस मिथाइल ग्रुप को हटा के इस पोजीशन पे अटैच कर दे, क्योंकि दो आइसोमर्स तो बन गए टू पोजीशन पे अटैच करके। अब इसको आप थ्री पोजीशन पे अटैच करें और इस ब्रोमीन को हटा के तो वन पोजीशन पे ले जाएं। अब आप देख सकते हैं ब्रोमीन वन पोजीशन पे आ गया और ये जो मिथाइल ग्रुप था ये इस पोजीशन पे अटैच करते, पहले इस पोजीशन पे अटैच था। अब इस साइड से नंबरिंग स्टार्ट होगी क्योंकि इस साइड से हेलोजन पास आ रहा है। जब इस साइड से हम लोग नंबरिंग करेंगे तो क्या होगा कि ब्रोमीन को नंबर वन देंगे, ये वन, ठीक है, कार्बन, ये टू, ये थ्री, ये फोर। ब्रोमो वन पोजीशन पे है तो हम कहेंगे जी वन ब्रोमो। अब मिथाइल किस पोजीशन पे अटैच है, टू पे, तो टू मिथाइल। टोटल कार्बन कितने, चार, तो टोटल ब्यूटेन आ गया। उसके बाद नेक्स्ट पॉसिबिलिटी क्या है हमारे पास, ब्रोमीन को वन पोजीशन पे ही रहने दें। अब इस मिथाइल ग्रुप को हटा के इस पोजीशन पे ले आए।
बात की समझ आ रही है सारे बच्चों को? बल्कि इस पोजीशन पे ना लाएं, आप लोग क्या करें कि ये जो कार्बन है ना, टोटल कार्बन देखिए चेन में कितने थे, वन टू थ्री फोर कार्बन थे। अब आप क्या करें, तीन कार्बन कर दें चेन में, और जो दो कार्बन बचे हैं उन दोनों को as a methyl group attach कर दें। जब as a methyl group attach करेंगे तो अब ये प्रोपेन बन जाएगी। अब नंबरिंग के लिहाज से देखा जाए तो नंबरिंग तो सारी बात इस साइड से होनी है क्योंकि इस साइड पे हेलोजन लगा है, ठीक है, वन टू थ्री। अब क्या होगा कि one bromo two two dimethyl, one bromo two two dimethyl बन जाएगा। अब आप देख सकते हैं इसका नाम क्या बन गया कि वन ब्रोमो, यहाँ पे देख सकते हैं one bromo two two dimethyl, और टोटल कार्बन कितने, तीन है, तो प्रोपेन आ गया, टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन। तो ये भी हमारे पास कौन सा अल्काइल हैलाइड है, प्राइमरी अल्काइल हैलाइड है। तो इस तरह आप देख सकते हैं इसके पॉसिबल आइसोमर्स हम लोगों ने सारे के सारे पॉसिबल आइसोमर जो थे वो हमने लिख दिए। उम्मीद है कि सारे बच्चों को ये वीडियो अच्छी लगी है। अगर आपको भी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरा चैनल chemistry Academy सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें।